उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर जो आई हुई है, इसका फॉर्म कैसे भरा जाएगा, आप इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखते रहिएगा। स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर आपको गाइड किया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर कितने लाख फॉर्म अभी तक भरे गए उनके बारे में बात की जाएगी और आपको जो पाँच या छह गलतियाँ नहीं करनी है फॉर्म भरते वक्त उनके बारे में भी यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। आप लोग इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखते रहिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करेंगे, उससे पहले एक छोटी सी सूचना है, आप समझ लीजिए, फिर आते हैं इस वीडियो। अगर आप तैयारी शुरू कर चुके हैं उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर आपकी भर्ती आई हुई है और चाहते हैं कि एक सीट आपकी यहाँ पर पक्की हो जाए, वर्दी आपकी यहाँ पर आपको मिल जाए, तो ऐसे में कड़ी मेहनत करने की जरूरत है। उसके साथ ही साथ आपके पास होनी चाहिए बेस्ट नोट्स, जो कि समय बहुत कम बचा हुआ है, परीक्षा आपकी बहुत जल्द यहाँ पर कंडक्ट करवा ली जाएगी। ऐसे में आपको बेस्ट नोट्स ही पढ़ना है, रिवीजन करना है, ताकि जो है आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो जाए। मार्केट में कई सारी बुक्स आई हुई हैं, तीन चार पांच बुक्स को मैंने देखा, समझा और ये समझ में आया कि जो बुक्स आई हुई हैं वो इनसफिशियंट है आपके एग्जाम के लिए। ऐसे में हमने जो है आप सभी की हेल्प के लिए जो नोट्स हैं वो यहाँ पर तैयार कर लिए हैं, जिससे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं हिंदी, जीके, मैथ्स, रीजनिंग, ये आपके लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग नोट्स को यहाँ पर डिजाइन किया गया है। और इसमें आपको हम अलग से दे रहे हैं सौ प्रैक्टिस सेट, प्लस जितने भी आपके एग्जाम UP Constable के हुए हैं उन सभी का प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर आपको चैप्टर वाइज यहाँ पर मिल जाएगा, प्लस आपको यहाँ पर करंट अफेयर भी एग्जाम तक आपको मिलती रहेगी। और इसका जो प्राइस रखा गया है मात्र वन डबल नाइन यहाँ पर रखा गया है, बहुत कम पैसों में आपको नोट्स यहाँ पर दिए जा रहे हैं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करिएगा, जहाँ पर ऑनलाइन बाई करने का लिंक दिया गया है, डायरेक्ट आप वहाँ से इन नोट्स को बाई कर सकते हैं। अगर कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे चौरानवे पचपन अट्ठाईस सत्ताईस तिरानवे इस नंबर पर WhatsApp कर सकते हैं। ये आपके हिंदी के नोट्स हो गए, इसके अलावा यहाँ पर जीएस के नोट्स हैं, फिर यहाँ पर देखिएगा ये रीजनिंग के नोट्स हो गए, फिर आपके यहाँ पर मैथमेटिक्स के नोट्स हो गए, और ये सब कुछ मात्र वन डबल नाइन में आपको बहुत कम पैसों में यहाँ पर दिया जा रहा है। आगे आप नोट्स का DEMO अगर अच्छे तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं, विद डायग्राम आपको यहाँ पर नोट्स जो है यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं और बताए जा रहे हैं, समझाए जा रहे हैं। यहाँ पर आप देखिएगा, और कुछ नोट्स आपको यहाँ पर हैंड रिटन फॉर्मेट में भी मिलने वाले हैं। तो ये नोट्स फटाफट बाई कर लीजिए, अच्छी तैयारी करिए ताकि आप एक सीट यहाँ पर पक्की कर लें। नोट्स के बारे में आपने समझ लिया, मैंने बहुत मेहनत से नोट्स बनाए हुए हैं। वन डबल नाइन में नोट्स आपको मिल जाएंगे, पचास दिन का समय बचा हुआ, आप अच्छे तरीके से तैयारी करके एक सीट यहाँ पर पक्की कर सकते हैं। यहाँ पर जो फॉर्म आपका भरा जाएगा डिजी लॉकर के द्वारा भर सकते हैं और डिजी लॉकर के बिना भी लॉगिन करके आप यहाँ पर भर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं फॉर्म भरते वक्त आपको कौन-कौन सी गलतियाँ नहीं करनी है। अगर आप ये गलतियां कर देते हैं तो फिर आप पहले ही इस भर्ती से बाहर हो जाएंगे। तो चलिए पहले उन गलतियों को समझ लेते हैं, फिर आते हैं इस वीडियो पर। सबसे पहले आपको क्या करनी है, अपनी डेट ऑफ बर्थ चेक करनी है कि आप इस डेट ऑफ बर्थ के दायरे में हैं या नहीं। जो आपकी उम्र तीन साल भी बढ़ा दी गई है तो आप उस दायरे में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। पहले आपको ये चेक करना है कि कहीं आप ओवर एज या अंडर एज तो नहीं है। तो पहले आप इस चीज़ को चेक करेंगे, इसके बाद आप फॉर्म भरना शुरू करेंगे। और इसके बाद सेकंड थिंग, आप अपनी हाइट को चेक करेंगे कि हाइट जो यहाँ पर बताई गई है, जो नोटिफिकेशन वाला मैंने वीडियो बनाया है, यूपीपी के नाम से एक प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है, आपको चैनल पर मिल जाएगी, वहाँ पर जाइए, नोटिफिकेशन वाला मैंने वीडियो बनाया है, वहाँ पर सब कुछ मैंने विस्तार से बताया हुआ है, कितनी हाइट चाहिए, क्या डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। तो आप चीज़ें यहाँ पर अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। जो डेट ऑफ बर्थ बताई गई है उसमें तीन साल आप डायरेक्ट ऐड कर लीजिएगा, हर कैटेगरी में चूँकि तीन साल की यहाँ पर छूट दी गई है। तो हाइट और डेट ऑफ बर्थ आप पहले चेक कर लीजिए। अगर ये सब कुछ ठीक ठाक है तो अब आपको फार्म भरने की ज़रूरत है, फार्म भरना आपको शुरू कर देना चाहिए।
ज़्यादा समय आपके पास नहीं बचा हुआ है तो जल्दी से आपको फॉर्म भर लेना है ताकि ये टेंशन आपकी ख़त्म हो जाए। लास्ट तक आपको इंतजार नहीं करना है, क्योंकि अंत में होगा क्या, साइट आपकी नहीं चलेगी, ये पक्का है। दो दिन तीन दिन पहले से आपकी साइट चलना बंद हो जाएगी। तो ऐसे में आपको तुरंत जो है फार्म को भर लेना है ताकि कोई भी गलती आपके साथ यहाँ पर ना हो। और अगर कोई गलती करते हैं तो जो आप फार्म का प्रिंट आउट जरूर निकलवा करके रखेंगे, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। जब आप फार्म भरवाएंगे तो फार्म भरने के बाद, चाहे आप खुद भरें चाहे साइबर कैफे से भरवाएं, तो फार्म भरने के बाद आप उसका एक प्रिंट आउट निकाल करके अपने पास रखेंगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम जो है ये काम पड़ेगा आपका, तो प्रिंट आउट आपको ज़रूर रख लेना है। और मैं फिर बता दूं, अगर आप साइबर कैफे जा रहे हैं फार्म भरवाने के लिए तो आप खुद बैठें, 10 मिनट 15 मिनट स्क्रीन पर देखते रहें क्या क्या वो टाइप कर रहा है, आपकी जो स्पेलिंग वगैरह है, जो हाई स्कूल की मार्कशीट के अकॉर्डिंग है वो सब वहाँ पर सही तरीके से फिल कर रहा है। नेम की spelling, father name, date of birth अच्छे तरीके से वहाँ पर आपको फिल करवाना है। और अगर आप कॉल वगैरह पर आप जो है फार्म भर रहे हैं या रात में भरवा रहे हैं तो फिर आपको जो है फ़ोन पर ही रहना है ताकि सारी चीज़ें समझ में आए। बेहतर है कि साइबर कैफ़े से अगर भरवा रहे हैं तो आप खुद जाएँ, किसी को और ना भेजें, आप खुद जाएं, खुद बैठें, वहाँ पर देखें आपका फार्म कैसे भरा जा रहा है। कोई गलती हो तुरंत आप उसको टोकें, उसको सुधार करवाएं और अच्छे तरीके से फार्म फिल करवाएं बिना गलती का, ताकि कोई दिक्कत ना हो। अगर आप गलती कर देते हैं तो आप फीस पेमेंट करने के बाद अपने फॉर्म में करेक्शन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी। उसके बारे में आपको हम नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। जैसे ही फॉर्म भरेंगे और फिर वहाँ पर जब करेक्शन की चीज़ें होंगी तो हम आपको करेक्शन करके यहाँ पर बता देंगे। तो इस चीज़ का विशेष आप ध्यान रखेंगे। और हाँ, फ़ोटो आपके पास जो पासपोर्ट साइज़ की होनी चाहिए, लेटेस्ट फ़ोटो होनी चाहिए, बिल्कुल साफ फ़ोटो होनी चाहिए, ग्रे या फिर वाइट बैकग्राउंड उसके पीछे का होना चाहिए। कम से कम 10 से 15 पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो अभी से आप बनवा करके रख लेंगे, जो कि यही आप अपलोड करेंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम यही आप यूज करेंगे। तो फोटो आपको सबसे पहले यहाँ पर बनवा लेना है। अगर 2-3 महीने पहले आपने बनवाया था तो अच्छी बात है, ज़्यादा पुराना फ़ोटो नहीं होना चाहिए। डॉक्यूमेंट आपके रियल होने चाहिए, ऐसा नहीं कोई फेक डॉक्यूमेंट आप लगा रहे हो तो फिर आपके साथ दिक्कत हो जाएगी। डॉक्यूमेंट आपके पास रियल होने चाहिए, कोई भी जालसाज आप काम नहीं करेंगे। इनकम, डोमिसाइल, कास्ट सर्टिफिकेट, ये सब जो है स्टेट वाला होना चाहिए, सेंट्रल वाला आप कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगाएंगे, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखेंगे। और जो सभी डॉक्यूमेंट आप लगा रहे हैं, इनकम, डोमिसाइल, कास्ट, ये सब 1 अप्रैल 2023 के बाद के होने चाहिए। बेहतर है कि प्लेलिस्ट आप चेक करिएगा, यूपीपी के नाम से मैंने बनाई हुई है, वहाँ पर सारी जानकारी मैंने दिया है, अच्छे तरीके से आप देखिएगा और वहाँ से आपको बहुत सारी हेल्प मिलती रहेगी। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको हर पल की जो नोटिफिकेशन है मिलती रहेगी। इसके अलावा ईडब्ल्यूएस तभी बनवाएंगे अगर आप वैलिड हैं। अगर आप वैलिड हैं, ईडब्ल्यूएस की क्राइटेरिया में आते हैं, एलिजिबिलिटी रखते हैं, तभी आप बनवाएंगे, अन्यथा नहीं बनवाएंगे। और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट फॉर्म भरने की लास्ट डेट तक या उससे पहले का होना चाहिए। और इस दो हज़ार बाईस तेईस फाइनेंशियल ईयर का होना चाहिए। इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखेंगे। पुराना अगर है तो नहीं चलेगा, फिर उसको नया बनवाने की ज़रूरत है। बाकी इनकम, डोमिसाइल, कास्ट सर्टिफिकेट ये सब जो है एक अप्रैल 2023 के बाद होने चाहिए। इसके साथ ही साथ डेट ऑफ बर्थ आपको सही सही फिल करवानी है, मोबाइल नंबर आपको सही सही फिल करवाना है, मेल आईडी आपको सही सही फिल करवानी है, क्योंकि ये चेंज नहीं होंगे। ना तो मोबाइल नंबर आपका चेंज होगा, ना डेट ऑफ बर्थ चेंज होगी, ना ही आपकी मेल आईडी चेंज होगी। यानी करेक्शन के टाइम जब फॉर्म आप करेक्शन करवाएंगे, अगर कोई गलती हो जाती है तो ये तीन चीज़ें चेंज नहीं होंगी, इसलिए आपको विशेष ध्यान से ये तीन चीज़ें सही सही भरवानी है। मोबाइल नंबर आपको अपना वाला ही भरवाना है, जो कि बिल्कुल आ, आपकी ज्वाइनिंग तक मोबाइल नंबर जो है वो चालू कंडीशन में होना चाहिए। जैसे ही कोई कॉल करे, कोई मैसेज आए तो तुरंत जो है आपको यहाँ पर इस नंबर पर मिल जाए। और मेल आईडी भी आपको अपनी ही यहाँ पर भरवानी है और कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक आपको नहीं करनी है फॉर्म भरते वक्त, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखेंगे। तो कुछ छोटी छोटी चीज़ें थी जिनका आप विशेष ध्यान यहाँ पर रखेंगे। अब आते हैं अपने मेन वीडियो पर कि कितने फॉर्म यहाँ पर भरे गए हैं। देखिए अभी तक अगर हम बात करें, आज है सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार तेईस और आज से आपके फॉर्म जो है भरना जो है शुरू हो रहे हैं और भरे जा रहे हैं, लेकिन अभी तक साइट आपकी नहीं चल रही है, मतलब साइट पर कोई लिंक ही नहीं आया है कि फॉर्म अभी तक आपका भरा जाए। तो कुल मिलाकर के आप ये समझिए, जो तरीका मैं स्टार्टिंग में वीडियो के माध्यम से बता रहा था उसी तरीके से फॉर्म आपके भरे जाएंगे, लेकिन वो लिंक स्पोर्ट कोटा वाला था। तो आप ये समझिए कि अभी तक कोई भी फॉर्म, जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ, अभी टाइम अगर मैं बात तो सात बजकर तीस मिनट हो चुका है शाम का, सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार तेईस के डेट में अभी तक साइट नहीं चल रही है आपकी, मतलब लिंक ही एक्टिवेट नहीं किया गया, जबकि फार्म आज से ही भरने हैं। देर रात मुझे उम्मीद है कि दस ग्यारह बजे तक जो है साइट आपकी शुरू हो जानी चाहिए। अगर आज नहीं शुरू हो पाती है साइट तो आप ये मान के चलिए कि एक दिन आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर मिल जाएगा फार्म भरने के लिए। जो लास्ट डेट होगी उसमें एक दिन ऑटोमेटिक यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो अभी तक कोई फार्म नहीं भरे गए हैं। दूसरी बात है कि जैसे ही फार्म भरना शुरू हो जाएंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में तुरंत बता देंगे फार्म भर करके। आप उस वीडियो के, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिएगा या फिर कमेंट बॉक्स को चेक कर लीजिएगा। जो फार्म भरने वाला वीडियो मैं बनाऊंगा वो आपको वहां पर मिल जाएगा। तो आप इस चीज़ का विशेष ध्यान रखेंगे। फार्म भरने वाला वीडियो जैसे ही आएगा कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको फार्म भरने वाला वीडियो तुरंत मिल जाएगा या फिर आप, आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो ये जो मैंने विशेष चीज़ें बताई हैं, क्या गलती नहीं करनी है, ये आप ध्यान रखेंगे। और बाकी अभी तक फार्म जीरो भरे गए हैं, मतलब अभी आपका लिंक ही यहाँ पर एक्टिवेट नहीं हुआ है। बाकी कल हमने एक डॉक्यूमेंट वाला वीडियो बना दिया था, तो आप डॉक्यूमेंट उसी हिसाब से बनवा लीजिएगा, वो आपको यूपीपी के नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा। फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। और हाँ, अच्छी तैयारी के लिए नोट्स परचेज कर लीजिएगा, बहुत कम पैसों में आप।